फ्रेंड्स, हमने पाँच कच्चे आलू लिए हैं, इनका हम छिलका उतार देंगे। सारे आलूओं का छिलका उतार दें। तो ये देखें, मैंने पाँचों आलूओं का छिलका हटा दिया, ये कच्चे आलू हैं। अब हम इनको छोटे टुकड़ों में काटेंगे तो हर एक आलू को छोटे टुकड़ों में काटें। इसीलिए छोटे टुकड़ों में काट रहे हैं क्योंकि ये जल्दी बॉयल हो जाएगा, वरना आप प्रेशर कुकर में बॉयल कर लें तीन सीटी में, तब भी जल्दी हो जाएगा, दस मिनट में आलू गल जाएँगे। मैं कढ़ाई में कर रही हूँ, इसीलिए मैं छोटे टुकड़ों में काट रही हूँ आलू को। अब हम आलू को साफ़ पानी में दो से तीन दफ़ा धो लेंगे अच्छे से, ताकि जो भी मिट्टी है वो निकल जाए। अच्छे से आलू को मसल मसल के धो लें, पूरी मिट्टी को हटा दें। ये दूसरे पानी में धो रही हूँ, एक पानी में धो लिया। ये देखें दूसरा पानी बिल्कुल साफ़ आ रहा है मतलब हमारे आलू बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। तो अब हम इसे कढ़ाई में डालेंगे। कढ़ाई में मैंने पानी उबालने के लिए रखा था, पानी उबल रहा है। अब हम इसमें ये आलू डाल देंगे और ढक के मीडियम फ्लेम पे हम इसे 20 मिनट पकाएँगे। पन दस मिनट लगते हैं प्रेशर कुकर में आलू गलने में और 20 मिनट लगेंगे कढ़ाई में मीडियम हीट पे पकने में। 20 मिनट के बाद ये देखें हमारे आलू गल गए हैं। मैं आपको एक तो फॉक से दिखा देती हूँ। तो अब हम ये आलू निकाल लेंगे बर्तन में। तो सारे आलू निकाल लें एक बर्तन में। तो मैंने सारे आलू निकाल दिए। अब हम आलूओं को मैश करेंगे। अगर आपके पास ग्रेटर है और आप प्रेशर कुकर में बड़े चंक्स बॉयल कर रहे हैं पूरा आलू, तो उसे ग्रेट कर लें, पीस आलू कद्दूकश कर लें। और अगर आप ये छोटे टुकड़े कर रहे हैं तो हाथों से या मैशर से मैश कर लें, जैसे आपको इजी लगे। बस इसमें गुठली नहीं होनी चाहिए, अच्छे से मैश होना चाहिए आलू। इसमें डालें डेढ़ बड़ा चम्मच नमक, एक और आधा बड़ा चम्मच नमक डालें या हस्बे ज़ायका नमक डालें जितना आप खाते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक पूरा कप मैदा, धीरे धीरे करके मैदा डालेंगे। टोटल एक कप मैदा डाला था मैंने। तो ये देखें पहले मैंने आधा कप डाल दिया और आधा कप बाद में डाला है, तो टोटल एक कप मैदा लगा है क्योंकि आलू गीला होता है। तो आप जब इसे रोल करेंगे तो आप हैंडल नहीं कर पाएंगे, इसीलिए ये गीला नहीं होना चाहिए। इसका हमें सख्त आटा जैसे लगाते हैं ना, वैसे डो बना लेना है इसका। तो मैंने एक कप मैदा डाला था और एक कप ब्रेड क्रम्स डाले थे इसमें। तो अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लें। ये मैं एक और मैदा डाल रही हूँ मतलब टोटल एक कप मैदा डालना है आपको थोड़ा थोड़ा करके, क्योंकि आलू गीला नहीं होना चाहिए, वरना आपकी जो स्माइली हैं वो बनेगी नहीं। तो ध्यान रहे इस बात का, एक कप मैदा डाला था मैंने और आलू आलू पे भी डिपेंड करता है, कोई आलू ज़्यादा पानी लेता है, ज़्यादा आटा लेता है और कोई आलू कम आटा लेता है तो आपको उस चीज़ का भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो टोटल मैंने एक कप मैदा डाला है इसमें और अच्छे से थोड़ा गूंद लें। अभी भी आलू गीला लग रहा है तो अब हम इसमें एक कप ब्रेड क्रम्स डालेंगे। मैंने घर की जो चार डबल रोटी होती हैं उनको मैंने पीस लिया था ब्लेंडर में। ब्लेंडर में तो ये देखें उसका चूरा बन गया है। तो ये पूरे एक कप हम इसमें ब्रेड क्रम्स डाल देंगे। अच्छे से मिला लें सारी चीज़ों को। एक कप जितना ब्रेड क्रम्स डाल दें और अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लें। तो नमक को चेक कर लें, अगर कम लग रहा है तो और डाल दें। तो और आप चाहें तो काला मिर्च और काली मिर्च और लाल मिर्च भी डाल सकते हैं इसमें। मैंने सिर्फ नमक ही डाला है, सीजनिंग आप अपनी मर्ज़ी की कोई भी मसाला डाल सकते हैं। अब मैंने इस आटे को तीन हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। दो स्माइली मैंने बना ली हैं, देखें। अब दूसरी मैं आपको दिखा देती हूँ। प्लास्टिक शीट लें, उस पर एक पेड़ा लें या आलू का डो वाला हिस्सा एक लें पेड़ा और बेलन की मदद से रोल करें। आप चाहें तो हाथों से भी चपटा कर सकते हैं और इसे रोल कर लें बेलन की मदद से। और फिर अब हम इसकी गोल गोल रिंग्स काटेंगे। कोई भी गिलास लें या कुकी कटर लें और उससे इसको गोल गोल शेप में काटें और स्ट्रा की मदद से हम इसकी आंखें बनाएंगे। ये देखें मोटी बड़ी स्ट्रा ली है मैंने, उसकी मदद से हम इसकी आंखें बना लेंगे। और फिर चम्मच की मदद से हम इसकी मुस्कुराहट बना लेंगे, मतलब स्माइली आंखें बना ली स्ट्रा से। आप चाहें तो पेन के जो ढकना होता है उससे भी आंखें बना सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो उससे आंखें बना लें। और अब हम इसकी स्माइली बना लेंगे। तो ये देखें स्माइली बना ली मैंने। तो ये आर बिल्कुल आराम से प्लास्टिक शीट से आप रिमूव कर सकते हैं ये कटलेट्स, smiley potato कटलेट्स आराम से ये प्लास्टिक शीट से हट जाएंगी।
ये देखें कितनी आसानी से ये उठी जा रही हैं। मैं आपको एक निकाल के दिखा देती हूँ। ये देखें इसका शेप भी ख़राब नहीं हुआ और प्लास्टिक, आप चाहें तो प्लास्टिक शीट के बजाय बटर पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो। अगर प्लास्टिक शीट अवेलेबल है तो वो यूज़ करें, वरना बटर पेपर यूज़ करें। तेल गरम होना चाहिए और मीडियम फ्लेम पे सुनहरी ब्राउन होने तक हम पका लेंगे। गोल्डन ब्राउन पकाना है मीडियम फ्लेम पे। तो थोड़ी थोड़ी देर बाद ये स्माइली डालते जाएं और थोड़े पहले इसे एक मिनट तक पकने दें ताकि ये कलर आ जाए नीचे से मीडियम फ्लेम पे। जैसे ही कलर आ जाएगा फिर हम इन्हें ये ऊपर तैरने लगेंगी, फिर हम इन्हें पलट देंगे। ये देखें कितना अच्छा शेप आया है स्माइली का। तो इसी तरह हम सारी स्माइली बना लेंगे और गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। तो अब हम इसे पलट देते हैं, दूसरी साइड से भी ये बराबर पकें। इसे पलट दें और दोनों साइडों से डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएं। आप चाहें तो लाइट गोल्डन ब्राउन भी पका सकते हैं, जैसा कलर आपको अच्छा लगता है वैसे पकाएं। तो ये पक गई हैं, ये मैं निकाल लेती हूँ प्लेट में। इसी तरह हम सारी दूसरी बनाएंगे। तो ये पक गई हैं, ये हम निकाल लेते हैं प्लेट में। इसी तरह अब हम दूसरी बना लेंगे potato smiley. ये निकाल लें प्लेट में। तो अब हम दूसरी बनाते हैं। उसी तरह एक डो का हिस्सा लें और हाथों से या बेलन से इसे आधे इंच जितना मोटा रखें, थोड़ा मोटा रखें, पतला ना रखें, वरना आप जब उठाएंगे तो ये टूट जाएंगी। और जो बाज़ार की रेडीमेड मिलती हैं वो भी थोड़ी मोटी ही होती हैं, आधे इंच जितनी मोटी थिकनेस। अब गिलास से हम काट लेंगे इसको गोल गोल शेप में और स्ट्रा से आइज़ बनाएंगे, चम्मच की मदद से हम स्माइल बनाएंगे। तो इसी तरह ये सारे potato काट लें। तो अब ये एक्स्ट्रा आटा आराम से हट जाएगा। ये देखें, आराम से एक्स्ट्रा आटा हटा दें और फिर हम इसको दोबारा से जो एक्स्ट्रा आटा बचा है उसे दोबारा से हम बेल देंगे। ये देखें कितनी आसानी से हट रहा है प्लास्टिक शीट से, क्योंकि ये थोड़ा मोटा है। अब हम इसकी आंखें बनाएंगे स्ट्रा से। ये मोटी स्ट्रा मिल जाती है बाज़ार में आराम से। आंखें बना ली। अब हम इसे स्माइल बनाएंगे और आंखें बना लें, टूथ स्ट्रा से आंखें बना लें, चम्मच से स्माइल बना लें, मुस्कुराहट। तो ये देखें मैं चम्मच लिया और उससे ये स्माइल बना रही हूँ। जब चम्मच से स्माइल बना रहे हैं थोड़ा उसे नीचे पुश करें ताकि आपकी मुस्कुराहट अच्छी बने। थोड़ा उसको नीचे खींचेंगे ना आटे को तो आपकी मुस्कुराहट अच्छी बनेगी और नज़र भी आएगी, प्रोमिनेंट होगी। ये देखें थोड़ा चम्मच डालें और उससे थोड़ा नीचे पुश करें।
पुल करें थोड़ा नीचे। तो ये देखें, थोड़ा नीचे मैं कर रही हूँ, इसको खींच रही हूँ, तभी ये अच्छे से बन रही है। अब तेल में ये आराम से हट रही है ना प्लास्टिक शीट से। तो अब हम इसे तेल में फ्राई करेंगे। तेल गरम है, डार्क गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे हम इसे। तो मैंने ये सारे अब हम इसमें डालते जा रहे हैं। ये एक एक करके डालें ताकि तेल का टेम्परेचर एकदम से नीचे ना हो जाए और मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें। गोल्डन ब्राउन हमें फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पे। मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन ये एक साइड से पक गई हैं तो अब हम इन्हें टर्न कर लेते हैं, फ्लिप कर लेते हैं। दोनों साइडों से डार्क गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लें, सुनहरी रंग आने तक पका लें इनको। ये देखें कितनी ज़बरदस्त स्माइली बनी है हमारी, देखने में भी अच्छी लग रही हैं। तो ये पक गई हैं, इन्हें अब हम निकाल लेते हैं प्लेट में। तो इन्हें निकाल लें प्लेट में और इसी तरह हम बाकी भी बना लेंगे। इतने आटे में से आपके बीस बीस, सोलह से बीस स्माइली बनेंगी पाँच आलूओं में से। तो ये देखें, इस दफ़ा मैं हाथ से चपटा कर रही हूँ, आटे को हाथ से ही बड़ा कर रही हूँ। आपके अगर बेलन से नहीं होता तो हाथों से इसको चपटा कर लें और फिर हम इसमें गिलास से गोल गोल कट करेंगे। हाथों से इसको चपटा कर लें और गिलास की मदद से हम इसे गोल गोल काटेंगे और फिर आँखें बनाएँगे और स्माइल बनाएँगे। तो ये देखें, गोल गोल काटते जाएं, गिलास से आराम से हो जाएगा। अगर नहीं होता तो गिलास पे या स्ट्रा पे थोड़ा कॉर्नफ्लोर लगा के कॉर्नफ्लोर में डिप करें और फिर आंखें बनाएं, उस तरह भी जल्दी बन जाएगा। स्ट्रा को कॉर्नफ्लोर में डिप करें और फिर आंखें बनाएं। हर दफ़ा यही करें, आंखें बनाने से पहले स्पून को भी कॉर्नफ्लोर में डिप करें और फिर स्माइली बनाएं, तो वो आसान तरीके से हो जाएगा। पर मेरा तो ऐसे ही हो गया तो मैंने डिप नहीं किया। स्पून की मदद से स्माइल बनाएं, थोड़ा नीचे पुश करें ताकि जो स्माइल है अच्छी बने। थोड़ा चम्मच को नीचे खींचें। ये देखें, अब हम इसे फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन। तेल हार्ड, तेल गर्म होना चाहिए और मीडियम फ्लेम पे पकाएं। अगर तेल ठंडा होगा तो आपकी जो ये potato की कटलेट्स हैं वो नीचे जाके तेल में चिपक जाएंगी और फिर फट जाएंगी, तो इस बात का ध्यान रहे। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button. Thank you for watching.